हेलो एबरिवन कमल वेज कीचन में आपका स्वागत है आज हम बना रहे हैं तर्बूज का जूस तर्बूज का जूस हम दो तरीके से बनाएंगे इसलिए वीडियो को पूरा देखिए अगर वीडियो पसांद आई तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन को जुरूर प्रेस करें ताके मेरी हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल पाए तो चलिए जल्दी से बनाना शुरू करते हैं पहले तरीके के लिए मैंने तुर्बूज को इस तरह पीसिस में काट लिया है थोड़ा सा मैंने पदीना लिया है और थोड़ा सा नमक लिया है तो तुर्बूज और पदीना को हम ब्लैंडिंग जार में डालेंगे इसी के साथ पदीना भी डाल देंगे और ढकन लगाकर इसको ब्लेंड करेंगे तर्बूज बहुत सॉफ्ट होता है ना तो जी तीन से चार सेकंड में ही पिश जाता है अब बॉल के उपर खशनी रखें और इसको चान लीजिए तो देखा आपने कितनी असानी से हम तर्बूज का जूस बना सकते हैं तो यह दिखे कितना अच्छा जूस बना है अब हम इसमें डालेंगे आदा शोटी चमच काला नमक जहां अपनी टेस्ट के एकॉर्डिंग भी डाल सकते हैं दूसरे तरीके के लिए मैंने तर्बूज के शिलके के साथ इस तरह से पीसिज कर लिए अब हम बॉल के उपर खशननी रखेंगे और कदूकस से हम इसको ग्रेट करेंगे अब एक-एक पीस को लेकर इस तरह से ग्रेट कर लिजिए तो यह देखे मैंने सारे pieces को इस तरह से grate कर लिया है तो इस त्रीके से भी हम बड़ी असानी से तर्बूज का juice बना सकते हैं तो यह देखे यह भी कितना अच्छा juice बनाए तो इस से आप कुलफी भी बना सकते हैं अगर आपके पास कुलफी बनाने वाला सांचा है उसमें एक मिंट के लिए रखें तो कुलफी बड़ी असानी से निकल जाती है तो यह देखी कितनी अच्छी कुलफी बनी है और बाकी के जूस को हम गलास में डालेंगे उपर से आइस क्यूब डाले पुदिने की पत्ती डाले और ठंडे ठंडे तर्बूज के जूस को इंजवाई किजिए समर की सीजन में आपके इस श्रीर को बिल्कु रिफ्रेश कर देता है यह जूस तो आप इस जूस को जूरूर बनाईएगा थैंक्स फूर वचिंग